स्वागत है आपका Abhi classes डाउट्स में। और आपका सवाल है, जनमत संग्रह किसे कहते हैं? जन का मतलब होता है लोग और मत का मतलब होता है वोट, यानी कि जन यानी लोगों द्वारा दिया गया वोट, और वह भी कैसा? संग्रह। संग्रह का मतलब होता है एक साथ दिया गया वोट, इसे ही हम क्या बोलते हैं? जनमत संग्रह। तो आप बोलेंगे सर सब जगह तो एक ही साथ वोट होता है। जी नहीं, हम जो वोटिंग सिस्टम देते हैं ना वो अलग वोट है, और जनमत संग्रह में क्या होता है कि एक ही साथ सबका वोट ले लिया जाएगा और उसमें तुरंत फैसला हो जाएगा। जबकि हम जो वोटिंग देते हैं पहले वोट देते हैं, फिर गिनती होता है, फिर जाकर के फैसला आता है। आइए तो इस इसको हम लोग क्या बोलेंगे? प्रत्यक्ष मतदान बोलेंगे। एक प्रत्यक्ष मतदान जिसके जरिए एक क्षेत्र के सभी लोगों से एक प्रस्ताव को स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए पूछा जाता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? जनमत संग्रह कहते हैं। यानी कि आपके पास एक प्रस्ताव रखा जाएगा और आपको पूछा जाएगा क्या ये आपको पसंद है, तो आपको बोलना हाँ या ना में जवाब देना। अगर आप हाँ दीजिएगा और ना दीजिएगा, इसमें से जिसकी संख्या ज्यादा होगी उसी को क्या मान लिया जाएगा? सही मान लिया जाएगा, और इसे ही हम क्या बोलते हैं? जनमत संग्रह बोलते हैं। अब आपको एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं। डेट है सोलह जीरो तीन दो हजार चौदह का, यानी कि सोलह मार्च दो हजार चौदह में क्रीमिया में रूस का हिस्सा बनने के लिए जनमत संग्रह हुआ था। ओके, तो उसमें बोला गया था कि आप रूस में शामिल होना चाहते हैं या नहीं होना चाहिए, होना चाहते हैं, तो इसके लिए वहां पर जनमत संग्रह हुआ था। तो उस जनमत संग्रह में तुरंत फैसला ले, ले लिया गया था। ओके, तो जनमत संग्रह में फैसला तुरंत ले लिया जाता था, तुरंत ले लिया जाता है, परंतु ये फैसला थोड़ा ज्यादा कठिन होता है, आगे चल के इसमें समस्या भी हो सकता है। इसीलिए भारत में लोकतंत्र की थोड़ी जटिल और वोटिंग प्रक्रिया भी थोड़ा जटिल है। तो ये था आपका सवाल, जनमत संग्रह किसे कहते हैं। अगर आपके मन में और कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू.